हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, राम राम। कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। तो ये मेरी मेहंदी की डिज़ाइन है, मैंने खुद से ही मेहंदी लगाई। पहली बार इतनी अच्छी मेहंदी मुझसे लगी कि मैं बहुत खुश हुई। ये मैं खुद बाएं हाथ से दाहिने हाथ में लगाई हूँ। दाहिने हाथ का तो समझ में आता है, दाहिने हाथ से लगा लेते हैं बाएं हाथ में, लेकिन दाहिने हाथ में बिल्कुल भी नहीं लग पाती है मेहंदी, लेकिन फिर भी मुझसे अच्छी लगी। तो thank you all YouTubers जिन्होंने मेहंदी की video बनाई है, डाली है यूट्यूब पे। मैंने उन्हीं में से किसी का देख के लगाया है। फाइनली मुझे बहुत अच्छी मेहंदी लगी, मैं बहुत खुश हुई मेहंदी लगा के। तो पहले तो हम ये चावल को भिगा के पीस लेते हैं, तो उसी से हम पहले ना चौक बनाते हैं। चौक बना के फिर उसके बाद पाटली रखते हैं जिस पे भी पूजा का सारा सामान रखना होता है। तो फिर मैं उसके ऊपर एक साड़ी बिछा देती हूँ। मैं हर साल शुरू से मैंने इसी तरह से पूजा किया है, तो मैं इसी तरह से पूजा करती हूँ। तो मैं साड़ी वही चढ़ाती हूँ जो सुहागन स्त्रियों को पहनना होता है, जो उनको प्रिय होता है, लाल या पीला। मैं इन्हीं दो कलरों में से, आप सफ़ेद और काला ना चढ़ाएं, बाकी कोई भी कलर चढ़ा सकती हैं। तो इसी तरह से मैंने एक लोटे में कलश रखा है और आप करवा के ऊपर चीनी और उसके ऊपर ग्यारह रुपया देख सकते हैं रखा हुआ है। और ये थाली जो करवा वाली थाली तैयार है वो जाएगी टेरिस पे मेरे साथ।
क्या जरूरत करना उसे
एक गिलास पानी है दिया है और छन्नी और मिठाई भी रहती है। मिठाई इसके पापा थोड़ा लेट लेके आते हैं। तो थाली में जब हम सब सामान इकट्ठे रख रहे होते हैं ना, तो उसमें पांच फल होनी बहुत ज़रूरी है।
सुनाई देता है
आप पांच फल रखिए, फिर उसके बाद जितने भी आपके पास श्रृंगार के सामान हैं वो सारे रखिए। हमें तो रोज़ रोज़ का यूज़ होता है, तो इतना ज़्यादा हम ख़रीदते नहीं हैं। तो मैं थोड़ा ही थोड़ा करके सारा सामान चढ़ा देती हूँ माता को।
और फिर रख दो और दो है
नीचे एक पान के पत्ते पे ना गौ गणेश बना के रखना होता है। तो ये मेरा फर्स्ट टाइम से जब भी मैं करवा चौथ रह रही हूँ ना, तब से मैंने ये गांव में गाय के गोबर का गौरी गणेश बनाया था, तो वही मेरा चल रहा है अभी तक और ख़राब भी नहीं हुआ है, भगवान की महिमा है।
ओहो लिपस्टिक। अरे यूज मत करना उसको। खोल रहा था बस। ये लो मम्मी, इसमें माता जी का ये देखो मम्मी, मम्मा
तो वो अभी भी वैसे ही चल रहा है। मैं हर साल उसी पान के पत्ते में उसे लपेट के रख देती हूँ एक
ये जो नई वाली चूड़ी लाई हूँ ना,
अरे ये पकड़ो, टूट सकता है।
थैली में बंद करके।
हाँ
और कभी भी करवा ना, पूजा करने के बाद करवा कभी खाली नहीं रखना चाहिए।
ओहो दिवाली का ये दिया दिया दिया।
जो लोटा रहता है ना करवा, उसे कभी भी खाली नहीं रखना चाहिए।
हाँ, वो दिया बहुत संभाल के रखना, उसको डेकोरेट करना है।
मैं उसमें ही ये गौरी गणेश और और कुछ भी पैसे या कुछ और भी चीज़ें भर के ही रखती हूँ।
ये मटका, वाह कितना छोटा छोटा मटका है। छोटा छोटा नहीं होता वो, छोटा छोटा वो नहीं है आजकल की लड़कियाँ।
तो मेरा फटाफट मैं ये सब खाना तो मेरा हो ही गया था, उसका video आप लोगों ने कल देखा ही था, तो वो हो गया था।
वो गड़ा फोड़ने वाले कहानी एक आती है हमेशा एक गड़ा फोड़ के चली जाती है, दूसरे दिन आती है दूसरा फोड़ के चली जाती है।
तो ये मैं सब तैयारियां कर रही हूँ। मेरी मेहंदी भी आप लोगों ने देख ली। श्रद्धा और आदर्श मिलके ये डेकोरेट कर रहे हैं। यहाँ पे उन्हें कैसा करना है ये खुद ही वो लोग डिसाइड करते हैं, तो वो लोग मिलके यहाँ पे डेकोरेट करते हैं। तो उन्हें जैसा समझ में आता है, बच्चे हैं वो लोग करते हैं। मैं चली गई साड़ी पहनने तैयार होने। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह से ये लोग सजाते हैं, डिसाइड करते हैं कि कैसा करना चाहिए कैसा नहीं करना चाहिए।
तो इनकी इसमें लड़ाइयाँ भी हो जाती हैं, नोकझोंक बहुत होते हैं इन दोनों में। तो ये लोग लड़ते झगड़ते रहते हैं पर काम पूरा ही करते हैं, इनको पसंद का जो रहता है वो कर लेते हैं। तो इसी तरह से श्रद्धा ने आदर्श ने मिलके डेकोरेट किया है। और इस साल अच्छी बात ये हुई ना कि ये लोग मेरे साथ पूजा में भी बैठे थे, वरना हर साल तो ये सिर्फ श्रेया बैठती थी, पूजा किताब पढ़ती थी और उसके पापा रहते थे, ये दोनों तो दिखते ही नहीं थे कभी भी पूजा में। लेकिन इस साल ये दोनों भी पूजा में साथ में दिखे। तो ये नीचे से भी जगह जगह इतना ज़्यादा टेप लगा देती है ना कि निकालते वक्त बहुत दिक्कत होती है, फ्लावर सारे खिंच जाते हैं, खुलने खुलने जैसे हो जाते हैं। तो इन्हें फर्स्ट टाइम था, इन्हें भी उतना नहीं समझ था, तो हो गया चलो जैसे भी। तो बहुत इंजॉय किया हम लोगों ने इस साल का करवा चौथ, बहुत मज़ा आया क्योंकि सब जब साथ में मिलके कुछ भी करते हैं ना तो वो अच्छा ही लगता है, अकेले करने में नहीं अच्छा लगता। तो इस बार ये दोनों भाई बहन साथ में मिलके कर रहे थे तो मुझे भी थोड़ा अच्छा लगा। और व्रत त्यौहार कोई भी आता है तो वो अपने साथ ढेर सारी खुशियाँ लेके आता है। आप लोग सभी लोगों को करवा चौथ की बहुत बहुत बधाई हो। अगर आप लोगों को मेरी video अच्छी लगती है ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, video को लाइक शेयर कीजिएगा। बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग लाइक करते हो तो फिर मोटिवेट में होते हैं हम लोग कि चलो ये video अच्छी हुई तो हमें ऐसे डालना चाहिए, ये video ऐसी हुई तो हमें डालना चाहिए। तो ये इसी तरह से डेकोरेट करते हैं सारा कुछ। मेरा फाइनली लुक आप लोग देख सकते हो। अभी मैं तैयार हो गई थी फ्रेंड्स, मैं कुछ ऐसी लग रही थी, पता नहीं कैसी लग रही थी, आप लोग बताइएगा कि कैसी लग रही हूँ मैं। ये साड़ी थोड़ी नई थी साउथ इंडियन, तो ये मुझे पहनने में बहुत दिक्कत हुई, मैं अच्छे से इसे पहन भी नहीं पाई, पर लेट हो रहा था ना तो इसीलिए जैसे तैसे करके पहन लिया। तो आपको हल्दी कुमकुम इसी तरह से फ़ोटो में जितने भी चीज़ें होती हैं, वस्तुएं उसमें दिखाई जाती हैं, सबको आपको हल्दी कुमकुम करना रहता है। तो चलिए ध्यान रखिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली video में। बाय।